अगला क्वेश्चन कह रहा है बेटा कि if angle A and angle B are acute angle, acute angle कौन से होते हैं? जो 90 डिग्री से छोटे होते हैं, जीरो से 90 डिग्री के बीच जो बनते हैं एंगल उन्हें एक्यूट एंगल कहते हैं। ठीक है, तो एक्यूट एंगल है और cos A बराबर है cos B, तो इन बातों में से कौन सी बात सही होगी? ठीक है, दो साइड बराबर दे, मतलब हमें दो रेशियो बराबर दे रखे हैं। बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री के दो रेशियोज हैं, cos A and cos B बराबर है, तो हमें ये बताना है इनमें से कौन सी बात प्रूफ होगी कि एंगल A बराबर होगा एंगल B के, या एंगल A ग्रेटर देन होगा एंगल B के, या एंगल A लेस देन होगा एंगल B के, या इनमें से कोई भी आंसर नहीं होगा। तो ये हमें बताना है। चलो ठीक है, तो हम कैसे बताएंगे बेटा? देखो अब यहाँ पे दो एक्यूट एंगल है, एंगल A और B, तो हमें यहाँ से ये समझ में आता है कि हमें जो एंगल C होगा वो मेरा 90 डिग्री होगा, क्योंकि हम राइट एंगल कहाँ होगा, 90 डिग्री पे होगा, क्योंकि हम क्या है, सारी ट्रिग्नोमेट्री कहाँ पे चलेगी, राइट एंगल ट्रायंगल पे। ठीक है, अब मैं अगर इसको ट्रायंगल बना लूँ, अब मैं दे दूँ इसको A और B रख दूँ मैं यहाँ, तो C है मेरा ये राइट एंगल। राइट एंगल कहाँ पे, राइट एंगल एट C। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, since angle A and angle B are acute angle, तो देयरफॉर सॉरी सो क्या होगा, सिंस अगर हमें एंगल A बराबर है हमारा एंगल B के, तो देन एंगल C क्या होगा, 90 होगा। देन एंगल C हमारा कितना होगा बेटा, बराबर 90 के, यानी राइट एंगल 90 पे होगा। तो अब हमें क्या दे रखा है, गिवन है बेटा, क्या दे रखा है गिवन कर, क्या दे रखा है हमें कि cos A बराबर cos है B के। ठीक है, cos A बराबर है cos B के, तो cos A की वैल्यू रखो पहले। अब देखो cos A के साथ में क्या है, cos के साथ में क्या है, एंगल A है, क्या दिया हुआ है, एंगल A दे रखा है, तो एंगल A की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, अगर मेरा एंगल ये होगा A, तो A के सामने क्या होगा, साइड परपेंडिकुलर, और बीच में होगा बेस। तो बेसिकली cos क्या होता है, cos होता है हमारा बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस क्या होगा, बेस होगा मेरा यहाँ पे एंगल A के हिसाब से बेस होगा AC और हाइपोटेनियस होगा AB।
ठीक है, तो बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो ए सी अपॉन हाइपोटेनियस क्या है, ए बी, cos A बराबर cos B। Cos B क्या है, B के हिसाब से अगर मैं देखूं तो B के हिसाब से क्या होगा, ये साइड हो गई मेरे परपेंडिकुलर, तो बेस क्या हो गया BC, ठीक है, तो BC अपॉन ए बी है ना बेटा, BC अपॉन ए बी। अब ए बी से ए बी कट गया, ठीक है, क्या आ गया, ए सी, अब ए सी बराबर आ गया किसके, BC के। तो ये दोनों साइड, साइड क्या हो गई आपस में बराबर हो गई, ठीक है। तो जब ये दोनों साइड बराबर हैं तो दोनों एंगल भी बराबर होंगे, है ना। कैसे बराबर होंगे, ये हमारे ट्रायंगल की एक प्रॉपर्टी होती है कि angle opposite to equal sides are equal. जब दो साइड बराबर होती हैं तो उनके अपोजिट एंगल्स बराबर होते हैं, ठीक है। तो ये हमारी बात प्रूफ हो गई, मतलब हमारे पास क्या आया, ∠ A बराबर आया ∠ B के, तो पहला राइट आंसर हो गया, ठीक है बेटा। तो आगे चले, समझ में आया ये क्वेश्चन? कुछ भी नहीं था इसमें, बस हमें एंगल प्रूफ करना, मतलब बेसिकली क्वेश्चन में ये बताना था कि cos A बराबर cos B दे रखा है तो A B का आपस में क्या रिलेशन होगा, दोनों एंगल्स का क्या रिलेशन होगा, कि मतलब दोनों बराबर होंगे, बड़ा होगा छोटा होगा, कौन बड़ा होगा कौन छोटा। तो यहाँ पे हमें क्या प्रूफ किया, दोनों एंगल आपस में बराबर होंगे, ठीक है।